तो ये रहा फ्रेंड मेरा आज का पहला क्वेश्चन। तो चलिए सबसे पहले आप लोग वीडियो पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए। अभी हम लोग यहाँ पास एनटीपीसी एग्जाम और आरआरसी ग्रुप डी एग्जाम के लिए मैथ के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और जैसे कि मैं बार बार बता चुका हूँ, सेशन को सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को प्रैक्टिस के तौर पर लेना है, देखना है कि आप कितने क्वेश्चन कर पा रहे हो और आपकी प्रिपरेशन मैथ में किस जगह पर स्टैंड कर रही है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप मेरा पिछला सभी वीडियो से अपडेटेड होंगे और आज ही के दिन आपका एग्जाम डेट भी अनाउंस कर दिया गया है। तो बस जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप लोग अपने तरफ से प्रैक्टिस करो, ठीक है। मैं अपने तरफ से पूरा कोशिश कर रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप लोगों के लिए लेके आऊँ, बस आप लोग भी अपना सपोर्ट बना के रखना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन की ओर आते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है और वीडियो रिकॉर्डेड होगा, आप लोग अपने हिसाब से सारे क्वेश्चन को प्ले पॉज फॉरवर्ड करके जल्दी सॉल्व कर सकते हो, जिससे आप अपना सही टाइम का सही यूटिलाइज कर सकते हो, ठीक है। और क्लास का पीडीएफ आपको मैं अपने Telegram Channel में दे दूंगा, वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। लिंक सारा कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए क्वेश्चन की ओर आते हैं। पहला क्वेश्चन में क्या बोला है, यदि तीन क्रमागत धनात्मक प्राकृतिक संख्याओं का योग का वर्ग उनके वर्गों का योग से तीन सौ बिरासी अधिक है, मतलब तीन सौ बिरासी अधिक है, तो तीनों संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी बताओ। तो सबसे पहले तो आप लोग क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, बोल रहे हैं कि कोई तीन कंसेक्यूटिव नंबर है, उन तीनों का सम का स्क्वायर उन्हीं तीनों नंबर के स्क्वायर का सम से 382 ज़्यादा है। तो आपसे पूछ रहा है कि तीनों नंबर में सबसे बड़ी संख्या कौन होगी बताओ। तो देखो आपके पास यहाँ पास ऑप्शन है, आप चाहो तो यहाँ पर ऑप्शन का हेल्प लेके विद इन सेकेंडों में बना सकते हो। अब ऑप्शन नहीं होता तो फिर आपको बनाना पड़ेगा। अब यहाँ पर बनाने के लिए क्या करना है, जैसा क्वेश्चन में बोला गया बस वैसा कर सकते हो। तीन क्रमागत संख्या है तो मैं तीन संख्या मान लेता हूँ, x minus one plus x plus x plus one, ठीक है, ये तीन संख्या हो गया। अब जैसा क्वेश्चन है बस बोला गया बस वैसा करते जाओ। इन तीनों नंबर का सम का स्क्वायर, ठीक है, इन्हीं तीनों नंबर का, इन्हीं तीनों नंबर का, देखो ये तीनों नंबर का, यानी x minus one का स्क्वायर प्लस x का स्क्वायर प्लस x plus one का स्क्वायर, ठीक है, इन्हीं तीनों नंबर का, आ, इन्हीं तीनों नंबर का स्क्वायर का सम से कितना ज़्यादा था, तीन सौ बिरासी, तो बस थ्री एटी टू लिख दे रहा हूँ। अब इसको सॉल्व करो। अब ये आपके ऊपर है कि आप कितना जल्दी फास्ट कैलकुलेशन कर सकते हो। तो ये माइनस ये खत्म हो गया, यानी थ्री एक्स हो गया, नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा यहाँ से। यहाँ पर देखो माइनस है, देखो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी minus two x minus plus two x तो कट जाएगा, एक्स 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 कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, एक्स स्क्वायर है तो थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा और वन वन टू हो जाएगा। तो यहाँ क्या आ गया आपका थ्री एक्स स्क्वायर और ये माइनस और आपका माइनस माइनस वहाँ चला जाएगा तो टू वहाँ होके थ्री एटी फोर हो जाएगा। सॉल्व कर लो तो ये क्या आ जाएगा, six x square three eighty four, छः से काट देंगे तो कितना हो जाएगा, छः छः छत्तीस और चार, यानी एक्स स्क्वायर अगर चौंसठ है तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा।
तो x का वैल्यू आठ है तो मेरा वो तीनों नंबर कौन कौन सा होगा, तो x minus one यानी एक सेवन होगा, एक एट होगा, एक नाइन होगा, यानी सबसे बड़ी संख्या कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसको ट्राई करो फटाक से। यहाँ पर क्या बोला है, ए बी और सी डी एक वृत्त के व्यास है जो पी पर काटते हैं, ए सी, सी बी, बी डी और डी ए से जोड़ते हैं। यदि एंगल पी ए डी साठ डिग्री है तो एंगल बी पी डी किसके बराबर होगा, बताओ। तो सबसे पहले क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ए बी और सी डी कोई एक डायमीटर है, दोनों एक दूसरे को पी इंटरसेक्शन पॉइंट पर कट कर रहा है। जैसे कि मैं फिगर बना लेता हूँ, जैसे कि एक सर्कल हो गया, दो डायमीटर है, ये ए बी मान लेता हूँ और ये सी डी मान लेता हूँ। तो मैं मानता हूँ कि दोनों एक दूसरे को सेंटर पॉइंट पर कट कर रहा है। ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी हो गया, और ये पी पॉइंट इंटरसेक्शन पॉइंट है जहाँ पर ये कट किया है। और अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बोला गया ये सभी को एक दूसरे में जोड़ दिया गया है, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि एंगल पी ए डी अगर 60 डिग्री के बराबर है, यानी आपको ये वाला एंगल दे रखा है 60 डिग्री के बराबर, तो आपसे पूछा है एंगल बी पी डी बताओ क्या होगा, यानी ये वाला एंगल पूछ रहा है आपसे, बताओ। अब आप बहुत आसानी से बना लोगे। आपको पता है अगर ये सेंटर पॉइंट मैं मान रहा हूँ, अगर ये सेंटर पॉइंट है तो ये क्या है, रेडियस है, यानी पी ए और पी डी क्या है, रेडियस रेडियस है। तो आपको पता है अगर ये वाला रेडियस यानी इस वाले भुजा के सामने अगर ये एंगल 60 डिग्री है तो सेम भुजा के सामने एंगल कितना होगा, 60 डिग्री। अब ये 60 है, ये 60 है, तो ये बचा एंगल ये भी कितना होगा, 60 का ही होगा। और आपको पता है कोई भी स्ट्रेट लाइन पर कितने डिग्री का एंगल बनता है, 180 डिग्री का एंगल बनता है। तो ये 60 है तो आपसे यही वाला तो एंगल पूछा था, यानी ये एंगल कितना होगा, बचा 120 डिग्री, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D. Clear. Next question, next question इसको ट्राई करो। एक पेंसिल का क्रय मूल्य एक कलम के क्रय मूल्य से तैंतीस एक सही तीन प्रतिशत कम है। यदि एक व्यक्ति को चार पेंसिल का पांच कलम के क्रय मूल्य पर बेचता है तो उसका लाभ प्रतिशत बताओ क्या होगा। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन में पहले कहना क्या चाह रहा था कि कोई एक पेंसिल है और कोई एक पेन है, ठीक है। तो मैं मान लेता हूँ ये पेंसिल हो गया और ये पेन हो गया। बोला क्या है, पेंसिल का कॉस्ट प्राइस पेन के कॉस्ट प्राइस से तैंतीस दशमलव तैंतीस परसेंट कम है, तो इसका फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, वन बाई थ्री। अगर इसका मतलब अगर पेन का अगर मैं कीमत अगर तीन यूनिट समझ रहा हूँ तो उसमें एक कम है, यानी पेंसिल का कीमत कितना होगा, दो होगा। तो ये मैं मान लेता हूँ कि आपस में उनका जो कॉस्ट प्राइस का रेशियो वो इसी तरीके से होगा। बात समझ रहे हो। अब आगे क्या बोला है, यदि एक व्यक्ति ने चार पेंसिल को पांच कलम के क्रय मूल्य पर बेच दिया, तो पांच कलम यानी पांच पेन के प्राइस में बेचा गया है, तो पेन का प्राइस अगर तीन है तो पांच का दाम कितना हो जाएगा, पंद्रह।
चूंकि उसको बेचना था पेंसिल, अगर दो रुपया करके दाम था तो चार ठो का दाम कितना होगा, आठ रुपया होगा। यानी आप समझ गए आठ का माल को पंद्रह में बेचा गया है, तो प्रॉफिट कितना बनाया गया, सात यूनिट का, आउट ऑफ एट रुपीज़ पर। यही तो पूछा था प्रॉफिट परसेंटेज, तो आठ से काटेंगे साढ़े बारह, सॉल्व कर लो तो बारह सत्ते चौरासी प्लस सात और आधा मतलब साढ़े तीन हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा साढ़े सतासी परसेंट। करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D. Clear. Next question, इसको ट्राई करो। यहाँ पर क्या बोला, एक वर्ग का विकर्ण एक समबाहु त्रिभुज के भुजा के बराबर है, यदि उस वर्ग का क्षेत्रफल पंद्रह रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर है तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बताओ क्या होगा। यानी क्या बोला है कि कोई एक स्क्वायर है जिसका डायगोनल, जिसका डायगोनल यानी उसका विकर्ण किसी समबाहु त्रिभुज के बराबर होता है और आपको उसी वर्ग का क्षेत्रफल यानी एरिया दे रखा है फिफ्टीन रूट थ्री, तो आपसे पूछा इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया बताओ क्या होगा। तो आप जैसा चाहो वैसा बना सकते हो। आपको पता होना चाहिए यहाँ पर अगर ये इस, इस स्क्वायर का एरिया आपको दे रखा है तो और डायगोनल इसका इसके भुजा के बराबर है, तो आपको पता है इक्विलेटरल ट्रायंगल में तीनों साइड बराबर होता है, होता है ना। तो सबसे पहले हम इसका डायगोनल निकाल लेते हैं। तो फॉर्मूला क्या होता है एरिया ऑफ स्क्वायर का, आप मेरे को बताओ। तो क्या होता है D square by two. Area मेरे को पहले से दे रखा था fifteen root three, D square by two यानी डी स्क्वायर यानी डी, डी स्क्वायर कितना आ जाएगा थर्टी रूट थ्री, यानी डी की वैल्यू की बात करें तो क्या आ जाएगा मेरा, क्या आ जाएगा अंडर रूट थर्टी रूट थ्री आ जाएगा। अब देखो यही मेरा डी है, तो यही मेरा डी है और यही मेरा भुजा कितना निकल के आ गया अंडर रूट थर्टी रूट थ्री। अब आप एरिया नहीं निकाल लोगे समबाहु त्रिभुज का, फॉर्मूला होता है root three by four A square, side का स्क्वायर, तो साइड का स्क्वायर इसका स्क्वायर करेंगे तो रूट खत्म हो जाएगा यानी थर्टी रूट थ्री, तो रूट थ्री तीन और तीन गुना तीस नब्बे, नब्बे बटा चार यानी पैंतालीस बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर से करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D. Clear. Next question simplify करना है, जल्दी से करो। ऊपर देखेंगे सबसे पहले न्यूमरेटर में, तो यहाँ पर न्यूमरेटर में आपको दिख रहा होगा three point six, three point six common है, तो इसको पहले ही हम कॉमन ले ले रहे हैं। ऊपर कितना हो जाएगा बासठ और सत्तर और अस्सी और एक एक दो यानी टू पॉइंट एट हो गया। यहाँ क्लियर है सभी को। नीचे में देखते हैं कुछ हो रहा है तो करेंगे। वन पॉइंट एट है, पॉइंट एट है, यहाँ पर दस दशमलव आठ है और यहाँ पर टू पॉइंट वन सिक्स है। इसमें इसमें कॉमन मिल रहा है मगर यहाँ से कॉमन नहीं मिल पा रहा है, तो चलो पहले सॉल्व भी कर लेते हैं। तो अठारह गुना आठ यानी एक सौ चवालीस यानी वन पॉइंट फोर फोर, पॉइंट का ध्यान रखना, पॉइंट के बाद डबल डिजिट है, प्लस एक सौ आठ गुना तीन यानी कितना हो जाएगा तीन सौ चौबीस यानी थ्री पॉइंट टू फोर हो जाएगा, माइनस टू पॉइंट वन सिक्स। इसको इससे घटा लेंगे क्योंकि एक सौ आठ का ही मल्टीपल है, तो एक सौ आठ आ जाएगा, यानी वन पॉइंट जीरो एट आएगा। तो वन पॉइंट जीरो एट को इसमें ऐड कर लेंगे तो ये कितना आ जाएगा, टू पॉइंट फाइव टू आ जाएगा, यानी नीचे भी निकल के आ गया। ऊपर मेरा क्या था, three point six into two point eight और नीचे है आपका टू पॉइंट फाइव टू। पॉइंट से पूरा कैंसिल हो जाएगा, कुछ नहीं बचेगा। छत्तीस से काट लेते हैं, यूनिट डिजिट का हेल्प लेंगे तो सात बार में कट जाएगा, सात से काटेंगे चार बार में, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो। अच्छा ये छः नंबर वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा लैंग्वेज में प्रॉब्लम है, बात बाकी इसको मैं इग्नोर कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। चलो सात नंबर वाले क्वेश्चन को देखते हैं, इसको ट्राई करो। आपको इकाई अंक बताना है, इस वाले सीरीज का आपको इकाई अंक बताना है। बताओ, जबरदस्त क्वेश्चन है। सबसे पहले देखो इकाई अंक अगर बताना है तो ये सीरीज एक चल रहा है, ठीक है, वन थ्री फाइव सेवन, और वो भी थ्री के पावर में थ्री है, फाइव के पावर में फाइव है, सेवन के पावर में सेवन है, नाइन के पावर में नाइन, इलेवन के पावर में इलेवन, इसी तरीके से ये एक सौ ग्यारह तक गया है। तो कॉन्सेप्ट की बात करें तो आप सभी को पता है कि ऑड नंबर का मल्टीप्लाई जब भी हम किसी ऑड नंबर से करते हैं तो रिजल्ट हमेशा क्या मिलता है मेरे को, ऑड ही मिलता है। बस यही चीज़ आपको यहाँ पर समझ में आना चाहिए था। आप देखो ये सभी नंबर ऑड है और पावर में भी ऑड है, ठीक है, पावर में भी ऑड है। थोड़ा देर के लिए बात को समझो। तो इसका मतलब जो नंबर्स ऑफ क्वांटिटी भी जो होगी वो ऑड ही होगी, तो ऑड का मल्टीप्लाई करोगे तो ये सभी में आपको ऑड नंबर ही मिलने का है। तो जितने भी नंबर आएंगे सब ऑड में आएंगे। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ पर एक पाँच नंबर है, ये नंबर यहाँ पर फाइव आ रहा है, तो आपको यहाँ से पता चलेगा ये फाइव है, और फाइव का मल्टीप्लाई जब किसी से भी करते हो ना तो दो ही नंबर मिलता है, या तो आपको ज़ीरो मिलेगा या तो आपको फाइव मिलेगा। और ज़ीरो कब मिलता है, जब आपका मल्टीप्लाई इसका टू से हो जाता है तब। और आपको पता है यहाँ सारे नंबर तो ऑड रहेंगे तो टू तो कभी मिलने को नहीं है, यानी जो भी नंबर आएगा सबको फाइव से मल्टीप्लाई करते जाओगे तो फाइव ही इकाई अंक पे आएगा, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं, इसको ट्राई करो। यहाँ पर क्या बोला, एक व्यक्ति 120 किलोमीटर की कुल यात्रा में हर 20 किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए तय करने के बाद अपनी गति को 10 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ाता है। यदि व्यक्ति की प्रारंभिक गति 10 किलोमीटर प्रति घंटा है तो व्यक्ति की अनुमानित औसत गति दो दशमलव अंक तक, यानी अप्रोक्सीमेटली बताना है आपको क्या होगा, बताओ। तो एवरेज स्पीड पूछ रहा है तो सबसे पहले आपको पता है एवरेज स्पीड होता है क्या, total distance by total time. यहाँ तो सभी को क्लियर है। मेरे को क्वेश्चन में क्या बोलता है कि 120 किलोमीटर का ही डिस्टेंस है और हर 20-20 किलोमीटर में अपना स्पीड को वो 10-10 करके बढ़ा रहा है, और जो इनिशियल में स्पीड था वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा का ही स्पीड था।
तो आपको बताना है औसत गति। तो सबसे पहले औसत गति की बात करें तो आपको तो पता है टोटल डिस्टेंस तो मेरे को आसानी से निकल के आया है कि 120 किलोमीटर है। टोटल टाइम आपको यहाँ पर निकालना है, तो आप जैसा भी समझ के बना सकते हो। तो एक सौ बीस किलो, एक सौ बीस किलोमीटर का अगर डिस्टेंस है तो बीस बीस का ही साइकिल होगा, ठीक है, तीन चार पाँच और ये छः। तो आपको पता है हर बीस बीस किलोमीटर में वो उसका स्पीड बढ़ता भी जा रहा था दस दस का स्पीड से। तो अब आप यहाँ से समझ सकते हो। तो टाइम अगर बात करें तो हर के लिए टाइम अलग अलग होगा। तो टाइम इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस बाय स्पीड। तो 20 किलोमीटर का डिस्टेंस जब वो 10 किलोमीटर से स्टार्ट किया था तो यहाँ पर समय कितना लगा होगा, 2 घंटा। बस ये करते चलो। यहाँ पर स्पीड अब आपका बढ़ गया, 20 हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। प्लस यहाँ पर स्पीड 30 हो जाएगा, यहाँ स्पीड 40 हो जाएगा, यहाँ आपका 50 हो जाएगा, यहाँ आपका 60 हो जाएगा। अब आप सॉल्व नहीं कर लोगे ये सब जल्दी जल्दी, तो इसको मैं यहाँ सॉल्व कर लेता हूँ। ये 2 और 1 3 यहाँ से आ चुका है, ठीक है। तो दो बटा तीन प्लस आधा plus two fifth, two fifth और यहाँ पर वन थर्ड। इसको सॉल्व कर लेते हैं। अच्छा, तो कितना हो जाएगा, छः और तीस यहाँ हो जाएगा, तीस यहाँ हो जाएगा, तो तीन और दस तो बीस, और यहाँ पर पंद्रह और बारह और ये आपका दस, तो बीस और तीस और पैंतालीस और सैंतालीस और संतावन, संतावन बटा तीस कितना हो जाएगा, तीन से कट जा रहा है, यानी वन पॉइंट नाइन आ जाएगा। वन पॉइंट नाइन टाइम यहाँ था और दो और एक तीन यहाँ टाइम था, तो कितना हो जाएगा, तीन और चार यानी फोर पॉइंट नाइन आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा फोर पॉइंट नाइन घंटा आपके समय आ, टाइम आ गया। अब आप इसको सॉल्व नहीं कर लोगे, मैं इसको हटा रहा हूँ, यानी ध्यान से देखना, यानी कितना हो जाएगा मेरे एक सौ बीस बटा फोर पॉइंट नाइन। अब इसको डिवाइड करना है। अब यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, 120 को जब हम लोग 5 से भाग देते हैं तो क्या आता है, 24 आता है रिजल्ट में। चूंकि नंबर कम है तो यहाँ पर, यहाँ पर नंबर कम है 5 में से, तो यानी रिजल्ट में क्या होगा, ज़्यादा भागेगा, यानी 24 पॉइंट समथिंग होगा। बात समझ रहे हो? तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन हेल्प लेंगे तो twenty four point four nine correct answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसको ट्राई करो। अलजेब्रा का क्वेश्चन है, ध्यान से देखो और बनाओ आराम से। तो इस वाले क्वेश्चन में अगर हम x प्लस ये सेवन के जगह में हम लोग केवल वन लिखेंगे और सिक्स जो बचा यानी छः प्लस एक सात, हम क्या कर रहे हैं, सिक्स को राइट हैंड साइड में भेज दे रहे हैं सीधा सीधा। बोलो ये छः को जब यहाँ भेजेंगे तो आठ से में से आठ, आठ में छः जाएगा तो कितना बचेगा, दो बचेगा। अब आप ध्यान से देखो, ये चीज़ आपको दिया हुआ और ये चीज़ आपको क्यूबिक में पूछा है, आप नहीं बता दोगे आसानी से क्या होगा। हम लोग डायरेक्ट फार्मूला भी जानते हैं, ये सब मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि थोड़ा थोड़ा रिवाइज हो जाएगा जिनका थोड़ा आ, मतलब जो जो लोग फार्मूला भूल चुके हैं, आपको ये वाला पता होना चाहिए, वरना आप बेसिक से भी कर सकते हो, ये आपके ऊपर है। अगर x plus one by x अगर आपको n दिया और आपसे पूछे x cube plus one by x cube क्या होगा, तो हम लोग क्या करते हैं, n का क्यूब करते हैं प्लस का तो माइनस थ्री एन करते हैं, यही करते हैं। यही फार्मूला का यूज़ यहाँ भी करेंगे तो दो का क्यूब करेंगे तो आठ हो जाएगा, माइनस थ्री इंटू सिक्स तो थ्री इंटू टू सिक्स, यानी ये क्या आएगा रिजल्ट दो।
यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो फटाक से। यहाँ पर बोला तीन दोस्त ए बी और सी का औसत वजन दे रखा है, एक अन्य व्यक्ति डी समूह में शामिल हो गया और अब औसत वजन छियासठ किलोग्राम हो गया। यदि एक अन्य व्यक्ति ई जिसका वजन डी से छः किलोग्राम ज़्यादा है समूह में शामिल होकर ए की जगह लेता है तो बी सी डी ई का औसत वजन पचहत्तर किलोग्राम हो जाता है। तो ए का वजन बताओ क्या होगा, बताओ। अब जैसा जैसा क्वेश्चन बोला गया बस वैसा वैसा करते चलो, कुछ हमको नहीं करना है। ए प्लस बी का वजन दे रखा था औसत सत्तर यानी दो सौ दस हो गया। यहाँ पर जब डी को शामिल किया गया तो औसत वजन क्या हो गया, घट गया। ठीक है, घट गया, कितना हो गया, छियासठ किलोग्राम, यानी छः छः चौबीस और दो छब्बीस, यानी दो सौ चौंसठ किलोग्राम हो गया वजन। तो यहाँ से आप मेरे को बता सकते हो कि भैया डी का वजन कितना होगा, तो आपको पता चल गया चौवन किलोग्राम का हो गया। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ई के बारे बोला गया कि वो डी से छः किलोग्राम ज़्यादा है, यानी ये साठ हो गया। आगे बोला गया है कि समूह में अब ई को शामिल कर लिया गया ए के जगह पर, यानी बी सी डी ई को शामिल कर लिया गया तो औसत वजन हो गया पचहत्तर किलोग्राम। तो पचहत्तर का फोर टाइम्स करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ। अब आपसे पूछा था ए का वजन बताओ कितना है, तो ए का वजन आप नहीं निकाल लोगे। देखो ना ए बी सी डी है तो बी सी डी तो कॉमन है, यहाँ पर भी बी सी डी कॉमन है, तो दोनों का डिफरेंस ले लेंगे तो ई का वजन ज़्यादा दिख रहा है यहाँ पर, तो तीन सौ में से दो सौ चौंसठ जाएगा तो कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। यानी ई और ए के बीच में जो वजन का डिफरेंस है वो छत्तीस का डिफरेंस है, और ई का वजन अगर साठ है तो ए का वजन क्या होगा, चौबीस। Correct answer option number B. Next इसको ट्राई करो फटाक से, जबरदस्त क्वेश्चन है, इसको देखते हैं कौन बनाता है। यहाँ पर क्या बोला, यदि किसी डिवाइस का बिक्री मूल्य छूट के पांच गुना है तथा छूट का प्रतिशत प्रतिशत लाभ के बराबर है तो लागत मूल्य पर दी गई छूट का अनुपात ज्ञात कीजिए। बताओ। सबसे पहले आप लोग क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन में कहना क्या चाह रहा है। बोला है कि कोई भी डिवाइस का सेलिंग प्राइस जो है वो डिस्काउंट का फाइव टाइम्स है। तो चलो मैं मान लेता हूँ कि ये एसपी और ये डिस्काउंट के बीच में पहले ही रिलेशन दे रखा है कि डिस्काउंट का फाइव टाइम्स सेलिंग प्राइस है। अगर डिस्काउंट वन है तो सेलिंग प्राइस कितना है, पाँच है। क्लियर। अब मैं आपसे पूछता हूँ, आपको हमेशा पता होना चाहिए कि कभी भी डिस्काउंट मिलता है वो किस पर मिलता है, मार्क प्राइस पर मिलता है, यानी अंकित मूल्य पर आपको डिस्काउंट मिलता है। पता है ना, डिस्काउंट कभी भी क्रय मूल्य पर नहीं मिलता, मार्क प्राइस पर मिलता है। तो आप मेरे को बताओ मार्क प्राइस फिर क्या होगा उसका मतलब, अगर सेलिंग प्राइस पाँच पर अगर वो कोई कुछ सामान बिक रहा, डिस्काउंट एक मिला है, तो मतलब इसका मतलब जो आपका मार्क प्राइस है वो कितना रहा होगा, छः रहा होगा।
क्लियर? अब आपसे पूछा क्या था क्वेश्चन में? क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि प्रतिशत लाभ का बराबर, सॉरी, पूछा है आपसे लागत मूल्य पर दी गई छूट का अनुपात बताओ क्या होगा, यानी आपसे रेशियो पूछ रहा है किसका किसका, discount offer to cost price. तो अब हमको यहाँ पर सीपी निकालना है। अब सीपी कैसे निकालेंगे, तो आगे वाले कंडीशन का मदद से निकालेंगे, क्योंकि आगे भी एक कंडीशन क्या बोला था, ध्यान से पढ़ना, छूट का प्रतिशत प्रतिशत लाभ के बराबर है, यानी जो भी डिस मतलब जो परसेंटेज ऑफ डिस्काउंट जो है वो आपका प्रॉफिट परसेंटेज के बराबर है। तो बस दोनों को बराबर करेंगे तो आपको पता है डिस्काउंट ऑफर जो हुआ है, डिस्काउंट परसेंटेज की अगर बात करेंगे तो डिस्काउंट परसेंटेज कैसे मिला होगा, तो एमपी में ही डिस्काउंट मिला होगा, तो एमपी में से सेलिंग प्राइस को अगर हम घटाएंगे वही डिस्काउंट होगा, और आउट ऑफ एमपी में चेक करेंगे यही तो मेरा होगा क्या, डिस्काउंट परसेंटेज। बोलो यही होगा ना discount percentage equal to profit percentage. अब प्रॉफिट किसमें हम लोग काउंट करते हैं, हमेशा क्रय मूल्य पर काउंट करते हैं, और जो कि प्रॉफिट हो रहा है तो इसका मतलब सेलिंग प्राइस बढ़ा है सीपी से, बस यही तो परसेंटेज आपको करना था। तो हंड्रेड और हंड्रेड कैंसिल हो गया। अब आपका पास सारा डेटा है, भर भर के बना लो। तो एमपी अगर छः है, एसपी अगर पाँच है, तो छः में से पाँच जाएगा एक, यानी एक बटा छः यहाँ निकल के आ गया। एसपी कितना है पाँच, तो पाँच माइनस सीपी और सीपी यहाँ आ गया, तो सीपी वहाँ चला जाएगा छः पाँच तीस और छः और एक सात, यानी आपका कह सकता हूँ ये क्या हो जाएगा छः और एक सात हो जा रहा है ना, तो सीपी क्या हो जाएगा थर्टी बाई सेवन हो जाएगा। बोलो क्लियर है कि नहीं है? यानी जो कॉस्ट प्राइस आया है वो क्या आया तीस बटा सात आया। मेरे से क्या पूछा था, रेशियो पूछा था, discount offer to cost price. तो डिस्काउंट कितना मिल रहा है आपको, एक का मिल रहा है। रेशियो किसके साथ, सीपी के पूछ साथ पूछा था, तो थर्टी बाई सेवन। सॉल्व करेंगे तो ऊपर सात चला जाएगा, नीचे आपका तीस आ जाएगा, यानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। बोलो क्लियर है, मजा आया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो फटाक से। यदि छब्बीस रूट थ्री सेंटीमीटर विकर्ण वाले घन पिघलाया जाता है तो घनाभ की ऊंचाई कितनी है? यदि घनाभ का लंबाई घन के भुजा के बराबर है तो घनाभ की चौड़ाई ते-, तेरह सेंटीमीटर है। तो अच्छा, कोई भी चीज़ को हम लोग मेल्ट करके किसी भी चीज़ में बनाते हैं तो वॉल्यूम में कोई चेंजेस नहीं होता है, ये जानते हो। तो यहाँ पर क्या बोला है, यदि छब्बीस रूट थ्री सेंटीमीटर वाले विकर्ण वाला घन, यानी एक, एक आपका क्यूब है, आपको इसका विकर्ण दे रखा है, तो सबसे पहले क्यूब का डायगोनल का फॉर्मूला क्या होता है, रूट थ्री ये होता है, और यही आपको, यही आपको दे रखा है कितना, ट्वेंटी सिक्स रूट थ्री। तो इसको सॉल्व करेंगे तो मेरा भुजा कितना निकल के आ गया, छब्बीस निकल के आ गया। अब उसी को पिघलाकर एक घनाभ बनाया गया था जिसका आपसे ऊंचाई पूछ रहा है, यानी हाइट पूछ रहा है।
तो आप मेरे को बताओ इसका वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम बराबर होगा, तो वॉल्यूम की बात करें तो ए क्यूब, क्योंकि इसका वॉल्यूम क्या होता है ए क्यूब, भुजा का तीन गुना, यानी क्या हो जाएगा twenty six, twenty six, twenty six. और घनाभ की वॉल्यूम की बात करें तो क्या होता है लेंथ ब्रेथ हाइट, तो लेंथ क्या बोला था भुज, उसी के बराबर होगा, यानी ये भी 26 के बराबर होगा, और चौड़ाई आपको दे रखा था 13 और ऊंचाई आपको निकालना था, यही क्वेश्चन था। तो 26 से 26 काटेंगे, 13 से 2 यानी तेरह दो छब्बीस दो बावन, correct answer option number first. इसको ट्राई करो। यहाँ पर क्या बोला, P तथा Q दो बिंदु एक इमारत के आधार के आधार से क्रमश X तथा Y की दूरी पर है तथा एक सीधी रेखा पर है। यदि बिंदु P तथा Q से इमारत की चोटी का उन्नयन कोण पूरक है तो इमारत की ऊंचाई बताओ क्या होगा। चलो पहले क्वेश्चन समझ लो, क्वेश्चन में क्या बोलना चाह रहा है। P तथा Q दो बिंदु से एक इमारत के आधार पर, मतलब कि कोई दो पॉइंट से कोई एक आ, कोई दो पॉइंट से कोई एक टावर को देखा जा रहा है जिससे आपको डिस्टेंस भी दे रखा है। तो मैं एक फिगर में पहले समझा देता हूँ, ये मान लेते हैं यहाँ और ये मान लेते हैं यहाँ, ठीक है। एक सेकंड में यहाँ पर थोड़ा सा आ रहा हूँ, ठीक है, वेट कीजिए हल्का सा, मैं माफ़ी चाहूँगा, ठीक है। तो आपका दो पॉइंट है, ठीक है, दो पॉइंट से। अब क्या बोला गया था, P तथा Q दो बिंदु इमारत के आधार पर क्रमश X तथा Y। अब बोला Y ग्रेटर देन X है, यानी मैं कह सकता हूँ इससे इसका बीच में जो डिस्टेंस है ये Y का डिस्टेंस है, और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो X का डिस्टेंस है, ठीक है। अब मान लो आपका ये आपका P मान लो और ये Q मान लो, क्लियर है सभी को। अब देखो, अब अब ये या फिर उसको P मान लो, इसको P मान लो, इसको Q मान लो, फर्क नहीं, वैसे भी नहीं पड़ता। अब मेरे को क्या बोला था, इमारत का ऊंचाई पूछा था, या ये इसका हाइट पूछा था, ठीक है। और क्या बोला था, जो एंगल ऑफ एलिवेशन है दोनों पॉइंट से, जो मतलब उन्नयन कोण जो है दोनों पॉइंट से, वो दोनों एक दूसरे को क्या है, उन्नयन को मतलब पूरक कोण है, दोनों एक दूसरे में आपस में पूरक है, यानी मतलब समझ रहे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है, यानी दोनों एंगल का सम कितना है, नब्बे डिग्री है। अब मेरे को ये नहीं पता है कि कौन कितना है, तो मैं मान लेता हूँ सपोज that अगर ये थीटा है तो ये क्या होगा, नाइन्टी माइनस थीटा होगा। यहाँ तो इसको क्लियर है कि भाई ये अगर ये थीटा है तो नाइन्टी माइनस थीटा होगा, क्योंकि दोनों का सम ही तो कितना है, कितना है, नब्बे के बराबर है। बस अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो पहले अगर हमको पता है कि अगर हम ये लन, ये आपको x इतना का दूरी है, मैं इसका हाइट मान लेता हूँ h, हमको h का ही वैल्यू चाहिए। तो पहले आप बताओ h by y, ये एच बाई वाई क्यों क्यों कर रहा हूँ, एक्स करूँगा ना, क्योंकि ये आपका अगर मैं पी पॉइंट से निकाल रहा हूँ, ठीक है, तो एच बाई एक्स ये क्या हो जाएगा, टेन थीटा हो जाएगा। बोलो क्लियर है। उसी तरीके से अब ये वाले एंगल को रेफरेंस में लेते हैं, अब यहाँ से क्यू से निकाल रहे हैं तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एच एच बाई ये क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। अब ये क्या हो जाएगा, टेन नाइन्टी माइनस थीटा, ठीक है, टेन नाइन्टी माइनस थीटा, तो टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा होता है कि नहीं होता, आप मेरे को बताओ। आप बोलोगे हाँ भैया होता है कॉट थीटा। मेरे को एच का वैल्यू चाहिए, ध्यान दीजिएगा एच का वैल्यू चाहिए, ये टेन थीटा और ये कॉट थीटा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों को प्रोडक्ट कर दे रहा हूँ, दोनों को प्रोडक्ट कर दे रहा हूँ, तो इनको और इनको जब मल्टीप्लाई मैं कर दे रहा हूँ, दोनों इक्वेशन को जब मैं प्रोडक्ट कर दे रहा हूँ, तो टेन थीटा कॉट थीटा किसके बराबर होता है, वन के बराबर हो जाएगा, इंटू और ये क्या हो जाएगा, एच एच बाई एक्स, और यहाँ पर आ जाएगा एच बाई वाई, ठीक है, एच बाई वाई। तो यहाँ से क्या आ गया, H square, H square by X Y आ गया, तो एच स्क्वायर यानी एच स्क्वायर का वैल्यू मेरा क्या आ गया, एक्स वाई के बराबर आ गया। तो यहाँ से आप मेरे को बताओ एच का वैल्यू क्या हो जाएगा, अंडर रूट एक्स वाई नहीं हो जाएगा, हो जाएगा, यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं, जल्दी से इसको बनाओ। तेईस वस्तुओं का क्रय मूल्य बीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ प्रतिशत बताओ क्या होगा। तो तेईस वस्तुओं का क्रय मूल्य ये आपका बीस वस्तुओं के सेलिंग प्राइस के बराबर है, तो सीपी और एसपी के बीच में रिलेशन क्या निकल के आ गया, बीस बटा तेईस का, तो कितने का प्रॉफिट हो रहा है, तीन का प्रॉफिट हो रहा है, आउट ऑफ ट्वेंटी। सॉल्व कर लो तो पाँच तीन पंद्रह परसेंट का profit, correct answer option number first. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसको ट्राई करो। अब यहाँ पर क्या बोला है, दो पॉइंट आपको दे दिया गया है, उसके बीच की दूरी भी आपको बता दी गई है, के का मान बताना है। तो डायरेक्ट यहाँ पर हम लोग डिस्टेंस फार्मूला लगा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आपको डिस्टेंस फार्मूला सब पता होगा, बेसिक चीज़ है, और इसके ऊपर मैंने पूरा कंप्लीटली ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उससे तो कुछ बाहर एकदम भी बनना नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट पुट कर रहा हूँ x two minus x one यानी के माइनस टू का होल स्क्वायर प्लस माइनस पाँच और माइनस सात यानी ये आपका बारह, बारह का स्क्वायर डायरेक्ट कर देते हैं एक सौ चौवालीस इक्वल टू तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन। तो के माइनस टू का होल स्क्वायर, ठीक है, ये आपका वहाँ चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा के माइनस टू का होल स्क्वायर और ये पाँच का स्क्वायर, तो ये ख़त्म हो जाएगा, यानी के इक्वल टू क्या आ गया सेवन, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा option number, option number B. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो फटाक से। एक पिता और पुत्र का वर्तमान आयु का अनुपात दे रखा है, नौ साल पहले उनकी आयु का अनुपात इतना था, तो पिता का वर्तमान आयु और बेटे का पाँच साल बाद का आयु का अंतर ज्ञात करो। ध्यान देना, जैसा क्वेश्चन बोला गया बस वैसा करते हैं। तो ये हो गया फादर, ये हो गया सन। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन दोनों का वर्तमान आयु दे रखा था थर्टीन इस टू सेवन का रेशियो में, नौ साल पहले यानी नाइन ईयर बिफोर की बात हो रहा है, ठीक है, नाइन ईयर बिफोर।
ये आप नाइन बी लिख रहा हूँ जिससे आप समझ जाना, या ना भी लिखा तो पूरा ही लिख देता हूँ। तो ये नौ साल पहले का दे रखा है, नाइन ईयर बिफोर। कितना दे रखा था वर्तमान आयु का अनुपात? पाँच और दो दे रखा था। कॉन्सेप्ट की बात करें तो आपको पता है कभी भी एज का डिफरेंस बदलता नहीं है। तो यहाँ पर अगर आप डिफरेंस देखोगे तो कितना का डिफरेंस है? छः का डिफरेंस है। यहाँ पर डिफरेंस तीन का डिफरेंस है, तो इसको भी छः का बना लेते हैं। तो दो का मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी दो दो चार और पाँच दो दस। अब ठीक है, तो सात से चार हो रहा, तेरह से दस हो रहा, तो तीन यूनिट का फ़र्क आ रहा है। तीन यूनिट किसके बराबर है? नौ साल के बराबर है। तो एक यूनिट का मतलब क्या होगा? तीन साल। एक यूनिट का मतलब तीन साल। तो आप समझ गए कि सात का मतलब इक्कीस, यानी लड़के का एज है इक्कीस साल और पिताजी का उम्र है उनचालीस साल। हमसे क्या पूछा था कि पिता का वर्तमान आयु, पिता का वर्तमान आयु और बेटे का पाँच साल बाद का, तो इक्कीस पाँच छब्बीस का डिफरेंस ही तो पूछा था। तो कितना हो जाएगा? चार यहाँ और नौ चार तेरह, यानी तेरह साल। Correct answer option number B. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो फटाक से। अब यहाँ पर क्या बोला है, दिए गए चित्र में ए बी डी ई एक चक्र चतुर्भुज है। यदि एंगल ए ए डी दे रखा है, बी सी डी दे रखा है, एंगल बी डी ई का मान पूछ रहा है, यानी आपसे क्या पूछ रहा है, ये वाला एंगल पूछ रहा है बी डी ई। तो बताओ ये वाला एंगल कितना होगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन में आपको पहले ही हिंट दे के दे रखा है कि ए बी डी ई ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। अब आपको साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का इसे प्रॉपर्टी पता होगा कि आमने सामने का जो भुजा होता है, अपोजिट एंगल का सम होता है, वो कितना होता है, एक सौ अस्सी का सम होता है। अब ये अगर बानवे डिग्री है तो ये एंगल कितना होगा, मस्ट बी 88 डिग्री होगा। बोलो क्लियर है। अब ये अट्ठासी, अगर ये, अगर ये मान लो अट्ठासी डिग्री है तो ये एंगल अब कितना होगा, 92 डिग्री का, क्योंकि ये अभी मैंने बताया था कोई भी लाइन पर 180 डिग्री का फॉर्मेशन होता है, तो ये एंगल कितना होगा, 92 डिग्री होगा। अब आप देख चुके रहे हो कि सी बी डी ये भी तो एक ट्रायंगल है ना आपका। अब आप समझ गए होंगे, अगर ये बानवे डिग्री और ये 21 डिग्री है तो आप ये एंगल नहीं निकाल लोगे, और जब ये एंगल निकाल लोगे तो अभी तो पता है मैंने एक लाइन पर 180 डिग्री का एंगल फॉर्मेशन होता है, तो आप नहीं बता दो आंसर क्या होगा। और ऐसे भी आपको पता होना चाहिए कि ये एक ट्रायंगल है, अगर ये आपका ट्रायंगल है तो ये इसका बाह्य कोण हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और बाह्य कोण किसके बराबर होता है, उसी के विपरीत कोण का योग के बराबर होता है। तो बानवे और इक्कीस कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, एक सौ तेरह। तो बस इसका आंसर हो जाएगा वन थर्टीन डिग्री, एक सौ तेरह degree. Correct answer option number D. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसको ट्राई करो। यहाँ पर बोला है जब शराब और पानी के 20 लीटर का मिश्रण में 1 लीटर अल्कोहल मिलाई जाती है तो मिश्रण में अल्कोहल की मात्रा पानी की तुलना में 50% कम हो जाता है। तो मिश्रण में अल्कोहल और पानी के प्रारंभिक अनुपात बताओ क्या होगा, बताओ। अब जैसा क्वेश्चन बोला गया बस वैसा कर सकते हैं। शराब और पानी का 20 लीटर मिश्रण में 1 लीटर अल्कोहल मिलाया गया, तो देखो मैं मान लेता हूँ कि ये आपका अल्कोहल हो गया, ठीक है, ये अल्कोहल हो गया और ये आपका वाटर मान लेते हैं। मैं मान लेता हूँ कि अल्कोहल आपका एक्स था, तो वाटर कितना होगा, ट्वेंटी माइनस एक्स होगा। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में अल्कोहल को मिलाया गया एक लीटर, और जब मिलाने के बाद क्या बोला गया है कि मिश्रण में अल्कोहल की मात्रा पानी की तुलना में फिफ्टी परसेंट कम हो जाता है। फिफ्टी परसेंट कम हो जाता है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, वन इस टू टू का रेशियो में हो जाएगा। सीधी सी बात है, फिफ्टी परसेंट कम हो गया। अब आपको बस यही तो चीज़ दे रखा है। अब आपसे यहाँ पर पूछा था कि इनिशियल में उनके रेशियो क्या थे, यही आपको बताना था। अब आप इसको सॉल्व कर लो तो ये क्या आ गया, टू एक्स प्लस टू और यहाँ पर ट्वेंटी माइनस एक्स, ये यहाँ चला जाएगा तो क्या हो जाएगा थ्री एक्स और ये अठारह, तो एक्स मतलब एक्स का वैल्यू क्या आ गया, छः आ गया। छः आ गया तो इसका मतलब अल्कोहल पहले कितना था, छः, इनिशियल में बोला है, ठीक है, इनिशियल में, तो यानी अल्कोहल छः था तो वाटर कितना था आपका चौदह। सॉल्व करेंगे तो तीन बटा सात का रेशियो था, करेक्ट आंसर हो जाएगा option number third. Next question इसको ट्राई करो फटाक से। यहाँ पर बोला है किसी मूलधन के लिए पांचवें साल का चक्रवृद्धि ब्याज दे रखा है तथा चौथे साल का चक्रवृद्धि ब्याज दे रखा है, तो तीसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज बताओ क्या होगा। तो सबसे पहले अगर कॉन्सेप्ट की बात करें तो आपको तो यहाँ आपको तो पता होना चाहिए चक्रवृद्धि ब्याज का कॉन्सेप्ट क्या कॉन्सेप्ट क्या होता है कि हर साल जो इंटरेस्ट मिलता है वो प्रिंसिपल में ऐड होता जाता है और दूसरे साल के लिए वो भी प्रिंसिपल का काम करता है। जैसे कि अगर दूसरे साल का जो भी इंटरेस्ट आया होगा अब प्रिंसिपल के साथ ऐड होके वो तीसरे साल के लिए प्रिंसिपल का पूरा काम करेगा। उसी तरीके से तीसरे साल में जो भी इंटरेस्ट मिला होगा प्रिंसिपल जो रहा होगा दोनों को ऐड करके चौथे साल के लिए प्रिंसिपल का काम किया होगा। तो यही क्वेश्चन में अब आपको तीसरे साल का ब्याज आपको दे रखा उन्नीस सौ पंचानवे और चौथे साल पर two two seven four point three हो गया। आपसे पूछा है कि बताओ तीसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज कितना था, सॉरी तीसरे साल का पूछा है ना, अच्छा माफ़ी चाहूँगा, आपको चौथे साल और पांचवें साल का दे रखा है ना, ठीक है ठीक है, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। चौथे और पांचवें साल का दे रखा है, तो ये फोर्थ वाला मान लो और ये फिफ्थ वाला मान लो। तो फोर्थ वाला आपको कितना दे रखा है वन नाइन नाइन फाइव का, और ये दे रखा है आपको two two seven four point three का। तो वही चीज़ मैं बोलूँगा फिर से यहाँ से, जो चौथे साल में जो भी इंटरेस्ट मिला होगा वो और प्रिंसिपल ऐड होके पांचवें साल के लिए प्रिंसिपल का काम किया होगा। तो यहाँ से मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ से मैं देख लेता हूँ कि दोनों के बीच में पहले डिफरेंस है कितना। तो इसको चेक कर लेंगे two two seven four point three, यहाँ से वन नाइन नाइन फाइव, तो ये तीन, चौदह में से पाँच जाएगा नौ, सोलह मतलब छः सात आठ नौ, ये सात हो गया, ग्यारह से नौ, ग्यारह से नौ जाएगा दो हो गया, तो दो सौ नवासी दशमलव तीन। यानी इसी का जो डिफरेंस ये जो आया है ये किस पर लगा होगा ब्याज, उसके इंटरेस्ट में लगा होगा, चौथे साल के इंटरेस्ट पे लगा होगा। हमको तो रेट पहले निकालना था ना, तो रेट ही निकालना मेरे लिए ज़रूरी है, क्योंकि एक बार रेट निकल जाएगा तो हम बता सकते हैं कि कितने रेट से इनके बीच में बढ़ रहा है, फिर वही रेट से हम लोग उसको पीछे ले चलाएंगे, ले चलाएंगे। तो रेट निकाल ले रहे हैं, तो ये मेरा था, इसको सॉल्व करेंगे तो एक ज़ीरो हटाएंगे तो ये पॉइंट हट जाएगा। काट लेते हैं, पाँच से काटेंगे दो बार में, तो पाँच से काटेंगे तो पाँच तिया पंद्रह, चार और नौ, नौ पाँच पैंतालीस और नौ, तो तीन सौ निन्यानवे को भी काट लेते हैं इसके साथ। तो यूनिट डिजिट का हेल्प लेंगे तो ये कितने बार में कट सकता है, सात बार में कट जा रहा है, ठीक है, सात बार में कट गया, यानी सात गुना दो कितना हो गया, चौदह, यानी रेट आप निकाल दियो चौदह परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है, चौदह परसेंट का, ठीक है, ध्यान दीजिएगा चौदह परसेंट का। अब मैं ये सबको हटा रहा हूँ, यही चीज़ मेरे लिए ज़रूरी था। तो चौदह परसेंट मतलब समझ रहे हो, हंड्रेड का प्रिंसिपल कितना हो गया, एक सौ चौदह हो गया, यानी आप समझ गए इनके बीच में जो रेशियो हो रहा है वो फिफ्टी और फिफ्टी सेवन का हो रहा है। तो अभी जैसे कि मैंने समझाया, यही फिफ्टी सेवन किसके बराबर होगा, यही फिफ्टी सेवन चौथे साल के बराबर के बराबर होगा, यानी वन नाइन नाइन फाइव यूनिट के बराबर होगा। बात समझ आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ? तीसरे साल का इसको मैंने एजम्पशन कर लिया कि ये तीसरे साल का और ये चौथे साल का से ऐसे हो गया, तो यही एक इसका रेशियो निकाला मैं थोड़ा शॉर्ट करने के लिए, पचास और संतावन आ गया। अब यही संतावन यूनिट, यही संतावन यूनिट किसके बराबर होगा, वन नाइन नाइन फाइव के बराबर होगा। बोलो होगा कि नहीं होगा? अब यानी एक यूनिट का वैल्यू कितना आ गया, पैंतीस के बराबर आ गया, तो पैंतीस गुना पचास कर देंगे तो पच्चीस पच्चीस पच्चीस, पाँच दो पंद्रह और सत्रह, यानी कितना आ गया मेरा सत्रह सौ पचास रुपया इंटरेस्ट मिला होगा, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बोलो क्लियर है? तो ये करना था आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करो। यहाँ पर क्या बोला है, अरविंद पाँच मीटर प्रति सेकंड की गति से अपनी साइकिल पर यात्रा करता है, उसकी दिशा में पचास मीटर, पचास मीटर पर सेकंड की गति से पीछे से आ रही एक ट्रेन उसे दस सेकंड में पार करती है, तो पाँच सौ पचास मीटर के एक प्लेटफॉर्म को पार करने के लिए सेकंड में ट्रेन द्वारा लिया गया समय ज्ञात करें। बताओ। अब आपको पता है कि कोई अरविंद अगर पाँच मीटर पर सेकंड से चल रहा है और उसी दिशा में पचास मीटर पर सेकंड से ट्रेन का स्पीड आ रहा है, तो जब आपको पता है सेम डायरेक्शन में आता है तो रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगा, रिलेटिव स्पीड, अ, क्या हो जाता है, S one minus S two, यानी यहाँ से क्या हो गया पचास माइनस पाँच, और आदमी को आद, आ, यहाँ पर यहाँ पर जो मेरा आदमी को अभी जब ओवरटेक करेगा तो डिस्टेंस मेरा क्या होगा, वही ट्रेन का लंबाई हो जाएगा, यानी एक्स हो जाएगा, क्योंकि लंबाई मेरे को नहीं दे रखा है। और समय कितना लग रहा था, दस सेकंड लग रहा था। इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, साढ़े चार सौ, यानी इसका मतलब जो ट्रेन का लंबाई था वो साढ़े चार सौ मीटर का लंबाई था, साढ़े चार सौ मीटर का। अब वही ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को कितने देर में पार करेगा, यही आपसे पूछा है। तो अब आपको, अब आप मेरे को बताओ, स्पीड तो आपको पता है ट्रेन का कितना है, पचास, डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो अब प्लेटफॉर्म का लंबाई और ट्रेन का लंबाई दोनों को जोड़ देंगे, यानी एक हज़ार। टाइम पूछा था आपसे, तो टाइम कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, बीस सेकेंड, सेकेंड पूछा था, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये मेरा आज का लास्ट क्वेश्चन है जो कि मैं आप लोगों के लिए एज अ होमवर्क क्वेश्चन छोड़कर जाता हूँ। आप लोग बनाओ, देखते हैं किसका आपका आंसर आता है, ठीक है। तो इसी के साथ ये वाला मेरा सेट यहाँ पर कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सेशन में मज़ा आया होगा और आपने सभी क्वेश्चन, आप ऑलमोस्ट मैक्सिमम क्वेश्चन आप सॉल्व भी कर पाए होंगे। बस इसी तरीके से जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करो। मैं फिर से यही चीज़ दोहराऊंगा, देखो practice makes man a perfect. आप जितना अच्छा प्रैक्टिस करोगे उतनी ही आपकी अच्छी एक्यूरेसी होगी, उतनी ही आप में स्पीड आएगा, उतना ही आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ता जाएगा। ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए कि वो क्वेश्चन तो आपको आता है तो मैं उसके लिए पेन नहीं चलाऊंगा। पेन एटलीस्ट आपको जितने भी दिन आप प्रैक्टिस कर रहे हो घर में, आपको एटलीस्ट पेन तो चलाना बनता है। आप पेन चलाओगे तभी आपका दिमाग चलेगा और स्पीड से। आप इतना प्रैक्टिस करो कि आपका दिमाग और पेन एक साथ आपका काम करे, ठीक है। क्योंकि क्या होता है, आप जितना भी अगर आपको सब कुछ भी पता होता है, जब आपकी प्रैक्टिस नहीं होती है ना, उस वक्त आप पेन भी चलाते हो ना, तो आपका दिमाग और पेन का जो आपका लिखने के जो, जो आप लिखते हो जिस स्पीड से, वो मैच नहीं कर पाता। फिर आप धीरे धीरे करते हो, जिसका कारण से आपका समय बहुत लग जाता है। तो यही चीज़ आपको कोऑर्डिनेशन बनाना पड़ता है। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, आप पेन भी पकड़ोगे ना, आपका दिमाग उतना वो फास्ट चलता है, हाथ भी, बात समझ रहे हो। तो यहाँ पर जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे वो आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है, ठीक है। चलिए, तो फिलहाल यहाँ पर मैं सेशन को वाइंड अप करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी मेरा सेशन मतलब इसे प्रीवियस वाले वीडियो भी देख रहे होंगे, और इसी तरीके से आप लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करो अपने दोस्तों में, ताकि मैं इस चीज़ को भी आगे भी अपने तरफ से कंटिन्यू रखूँ, ठीक है। चलिए, BEST OF LUCK आप सभी लोगों को। मिलते हैं फ्रेंड के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।